तो इस वीडियो के अंदर हम गूगल शीट की Ctrl+A से Ctrl+Z तक shortcut keys के बारे में जानेंगे। सबसे पहली हमारी शॉर्टकट की है Ctrl+A। Ctrl+A हमारी शॉर्टकट की होती है सिलेक्ट ऑल। अभी हम ब्लैंक सेल के अंदर हैं, यहाँ पर हम प्रेस करते हैं Ctrl+A, तो यहाँ पर हम देखेंगे कंप्लीट शीट हमारी सिलेक्ट हो गई है। ऐसे ही अगर हम किसी डेटा के अंदर होंगे, जैसे यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, अब हम Ctrl+A प्रेस करेंगे तो पर्टिकुलर डेटा हमारा सिलेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर भी हम क्लिक करते हैं, शॉर्टकट की हम प्रेस करते हैं, यहाँ पर भी हम देखेंगे ये इतना डेटा हमारा सिलेक्ट हो गया है। तो Ctrl+A हम यूज़ करते हैं जब हम किसी डेटा के ऊपर होंगे तो पर्टिकुलर एरिया का डेटा हमारा सिलेक्ट होगा। अगर हम कहीं बाहर रहते हैं और Ctrl+A हम प्रेस करते हैं तो कंप्लीट शीट हमारी सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है Ctrl+B। Ctrl+B होती है हमारी बोल्ड। जैसे ये हमने सेलेक्ट कर लिया, Ctrl+B हम प्रेस करेंगे तो इतना डेटा हमारा बोल्ड हो जाएगा। वापस से Ctrl+B हम प्रेस करेंगे तो ये अनबोल्ड हो जाएगा। नेक्स्ट शॉर्टकट की है Ctrl+C। Ctrl+C हम यूज़ करते हैं कॉपी करने के लिए। अभी हम देखेंगे ये डेटा हमारा सिलेक्टेड है, Ctrl+C हम प्रेस करेंगे तो ये डेटा हमारा कॉपी हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है Ctrl+D। अभी जैसे यहाँ पर हम टाइप करते हैं Excel, अब इतने एरिया के अंदर हम चाहते हैं कि Excel आ जाए तो इतना एरिया हमने सेलेक्ट कर लिया। Ctrl+D हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे ये नीचे तक फिल हो गया है। Ctrl+D हम यूज़ करते हैं फिल डाउन के लिए। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है Ctrl+E। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है Ctrl+F फाइंड। यहाँ पर हम देखेंगे फाइंड का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। अब जो भी चीज़ हमको सर्च करनी है उसको हम यहाँ पर टाइप करेंगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ चार्ट। शीट के अंदर जहाँ पर ये वर्ड होगा हम वहाँ पर आ जाएंगे। ऐसे ही नेक्स्ट के ऊपर हम क्लिक करते रहेंगे तो नेक्स्ट वर्ड के ऊपर हम पहुँच जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट हमारी शॉर्टकट की है Ctrl+H रिप्लेस। यहाँ पर हम बताएंगे किस चीज़ को किस चीज़ से हम रिप्लेस करना चाहते हैं। जैसे यहाँ पर है फ्राइडे, इसको हम रिप्लेस करना चाहते हैं गुड फ्राइडे से।
रिप्लेस के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे ये फ्राइडे से गुड फ्राइडे के अंदर रिप्लेस हो गया है। ऐसे ही अब क्या हो, जिस वर्ड को हम रिप्लेस करना चाहते हैं वो एक बार से ज़्यादा बार हो। जैसे यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर भी हमारा फ्राइडे है, तो इसके लिए यहाँ पर हमको ऑप्शन मिलता है रिप्लेस ऑल। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो सारे वर्ड हमारे रिप्लेस हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल आई। टेक्स्ट के ऊपर हमारी इटैलिक फॉर्मेटिंग अप्लाई हो जाएगी। वापस से हम कंट्रोल आई प्रेस करेंगे तो फॉर्मेटिंग हमारी रिमूव हो जाएगी। इसके बाद next control J go to. अब यहाँ पर हम जिस सेल के अंदर जाना चाहते हैं उस सेल का एड्रेस हम यहाँ पर टाइप कर देंगे। ओके के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो उस सेल के ऊपर हम आ जाएंगे। एक बार और देखते हैं तो यहाँ पर हम देख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है हमारी कंट्रोल के हाइपरलिंक। अभी जैसे इस सेल के ऊपर हम एक लिंक लगाना चाहते हैं, शॉर्टकट की हम प्रेस करते हैं कंट्रोल के। वेबसाइट का एड्रेस हम यहाँ पर टाइप कर देंगे। अभी हम टाइप करते हैं W W W dot investing dot com. Okay के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो लिंक हमारा क्रिएट हो गया है। अब जैसे ही हम इसके ऊपर आकर क्लिक करते हैं तो लिंक हमारा ओपन हो जाएगा। अभी इसको हम क्लोज करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल एल। इसके बाद next control M, control N. Control M के लिए भी हमारी कोई शॉर्टकट की नहीं होती। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल ओ। किसी वर्कबुक को हमें ओपन करना है तो कंट्रोल ओ प्रेस करते हुए वर्कबुक को यहाँ से हम ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल पी प्रिंट। डेटा को यहाँ से हम प्रिंट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारी शॉर्टकट की है कंट्रोल क्यू। कंट्रोल क्यू के लिए हमारी कोई शॉर्टकट की नहीं होती है। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल आर। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल एस। कंट्रोल एस हम यूज़ करते हैं वर्कबुक को सेव करने के लिए।
इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल टी। कंट्रोल टी के लिए हमारी कोई शॉर्टकट की नहीं होती है। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है control U. Control U shortcut key का हम यूज़ करते हैं टेक्स्ट को अंडरलाइन करने के लिए। वापस से हम कंट्रोल यू प्रेस करेंगे तो अंडरलाइन हमारी हट जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल वी। कंट्रोल वी हम यूज़ करते हैं पेस्ट करने के लिए। जैसे कंट्रोल सी से हम इसको कॉपी कर लेते हैं। अब इसको हमें यहाँ पर पेस्ट करना है तो शॉर्टकट की हम यूज़ करेंगे कंट्रोल वी, तो डेटा हमारा यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल डब्ल्यू। इस शॉर्टकट की का हम यूज़ करते हैं वर्कबुक को क्लोज करने के लिए। जैसे अभी हम एक न्यू वर्कबुक ओपन कर लेते हैं तो ये हमारी न्यू वर्कबुक ओपन हो गई है। अब हम प्रेस करते हैं कंट्रोल डब्ल्यू, तो यहाँ पर हम देखेंगे वर्कबुक हमारी क्लोज हो गई है। नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल एक्स। कंट्रोल एक्स हम यूज़ करते हैं डेटा को कट करने के लिए। अभी जैसे इस डेटा को हम चाहते हैं तो इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल एक्स हम प्रेस करेंगे, यहाँ पर आकर हम कंट्रोल वी प्रेस करेंगे तो डेटा हमारा यहाँ से हट जाएगा। तो ये हमारा था कंट्रोल एक्स शॉर्टकट की का यूज़। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की है कंट्रोल वाई। इससे पहले हम कंट्रोल जेड के बारे में जानते हैं। अभी जैसे यहाँ पर हम कुछ डेटा को डिलीट करते हैं तो कंट्रोल जेड हमारा यूज़ होता है अंडू करने के लिए। अंडू का मतलब जो अभी हमने स्टेप्स किए उन स्टेप्स के अंदर पीछे जाने के लिए। अभी हमने यहाँ पर डेटा को डिलीट किया था, कंट्रोल जेड हम प्रेस करते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे एक स्टेप हम पीछे आ गए हैं। वापस से हम कंट्रोल जेड प्रेस करते हैं। जितनी बार हम कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे उतनी ही बार स्टेप्स के अंदर हम पीछे आते चले जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट शॉर्टकट की जानते हैं control Y. Control Y shortcut key होती है हमारी रेडो। जो स्टेप्स हमने अंडू किए हैं उन स्टेप्स को क्लियर करने के लिए हम यूज़ करते हैं कंट्रोल वाई। इसको हम यहाँ पर समझते हैं। जैसे अभी हमने कुछ सेल के अंदर से डेटा को डिलीट किया था, इसके बाद कंट्रोल जेड प्रेस करते हुए स्टेप्स के अंदर हम पीछे गए थे, यानी डेटा हमारा वापस आया था। अब यहाँ पर हम कंट्रोल वाई प्रेस करते हैं तो जितने स्टेप्स हमने अंडू किए थे कंट्रोल वाई प्रेस करते हैं तो वो स्टेप्स यहाँ पर क्लियर हो जाते हैं। तो ये हमारी गूगल शीट की शॉर्टकट कीज थी, Ctrl+A से लेकर Ctrl+Z तक।